Hello dear aspirants, a very good morning and welcome to BYJU'S Government Exam Prep. This Day In History की सीरीज में आज हम 8th November की हिस्ट्री के बारे में डिस्कस करेंगे। आज डेट है 8th November 2020 और आज हम 8 नवंबर के दिन इतिहास में कौन-कौन सी घटनाएं हुई है जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। So let's begin. History of 8th November. 8 November के इतिहास में हमारा सबसे पहला पॉइंट है 1920 से रिलेटेड। 1920 अर्थात 1920 में प्रख्यात भारतीय शास्त्रीय कथक नृत्यांगना सितारा देवी का जन्म हुआ था। Eminent Indian classical Kathak dancer Sitara Devi was born. तो सितारा देवी जो थी वो एक विश्व प्रसिद्ध क्लासिकल इंडियन डांस कथक की आर्टिस्ट थी। भारतीय शास्त्रीय नृत्य कथक की नृत्यांगना थी सितारा देवी। वो एक जानी मानी गायक और अभिनेत्री भी थी। इनका जन्म हुआ था कलकत्ता शहर में, जो कि पश्चिम बंगाल की राजधानी है। सितारा देवी के जो पिता थे वो थे सुखदेव महाराज और ये भी एक कथक कलाकार थे और साथ ही में शिक्षक थे। और सितारा देवी की जो माँ थी वो नेपाल के शाही परिवार से संबंध रखती थी। उनके बचपन में उनकी मुलाकात हुई थी रविंद्रनाथ टैगोर से और रविंद्रनाथ टैगोर ने उन्हें कथक के माध्यम से भारतीय कलाओं को पुनर्जीवित करने के लिए प्रोत्साहित किया था। रविंद्रनाथ टैगोर ने सितारा देवी को नृत्य सम्राज्ञी के नाम से बुलाया था और आज भी सितारा देवी को भारत की कथक रानी के नाम से जाना जाता है। कथक नृत्य का जो संबंध है वो उत्तर भारत से है। जो कथक नृत्य है ये हिंदू और मुस्लिम दोनों संस्कृतियों के प्रभाव से विकसित हुआ है और इसे खास तौर पर यूपी अर्थात उत्तर प्रदेश से एसोसिएट किया जाता है, उत्तर प्रदेश से जोड़ा जाता है। Sitara Devi is best known for creating a fusion made of elements from two schools of dance. Sitara Devi जो है उन्हें डांस के दो स्कूलों से उनके द्वारा जो फ्यूजन बनाया गया है उसके लिए जाना जाता है। वो दो स्कूल है बनारस घराना और लखनऊ घराना। राइट सिंस 1930s उन्होंने कथक में एक प्रोफेशनल कोरियोग्राफर के रूप में कार्य किया है और फिल्म इंडस्ट्री के लिए भी उन्होंने परफॉर्मेंसेस दिए हैं। उन्होंने कई फिल्मी सितारों को नृत्य में परीक्षण भी दिया है। सितारा देवी के द्वारा कई प्रेस्टिजियस वेन्यूज जो हैं वहां पर भी परफॉर्मेंस दिए गए हैं नेशनली और इंटरनेशनली। 1967 में इनके द्वारा रॉयल अल्बर्ट जो कि लंदन में है और 1976 में कैर्नीज जो कि न्यूयॉर्क में है, ये दोनों काफ़ी ही प्रेस्टिजियस वेन्यू है। यहाँ पर सितारा देवी के द्वारा परफॉर्मेंस दिए गए थे। सितारा देवी को वर्ष 1969 में संगीत नाटक अकेडमी अवार्ड से सम्मानित किया गया था और इसके अलावा 1973 में इन्हें भारत सरकार के द्वारा पद्मश्री पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। इसके साथ ही इन्हें कालिदास सम्मान अवार्ड से भी सम्मानित किया गया था 1995 में। इसके अलावा इन्हें नृत्य निपुणा अवार्ड भी मिले थे। ऐसा माना जाता है कि उन्होंने पद्म भूषण पुरस्कार पाने के लिए मना कर दिया था और ये कहा था कि उन्हें भारत रत्न की सरकार से अपेक्षा थी। अब अगर हम बात करें इंडियन क्लासिकल डांसेस की, तो भारत संगीत नाटक अकेडमी जो है वो टोटल आठ डांसेस को क्लासिकल डांस फॉर्म के रूप में दर्जा देती है। यहाँ पर अगर हम संगीत नाटक अकेडमी की बात करें तो ये एक नेशनल लेवल की अकेडमी है फॉर परफॉर्मिंग आर्ट्स। इस अकेडमी को 1953 में भारत सरकार के द्वारा सेटअप किया गया था। ये भारत संगीत नाटक अकेडमी जो है कुल एट नृत्य फॉर्म्स हैं जिनको शास्त्रीय नृत्य की श्रेणी का दर्जा देती है और वो हैं भरतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी, उड़ीसी, कथकली, सत्रिया, मणिपुरी और मोहिनीअट्टम। ये आठ नाम आपको याद रखने हैं। मैं एक बार वापस रिपीट कर देती हूँ। भरतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी, उड़ीसी, कथकली, सत्रिया, मणिपुरी और मोहिनीअट्टम। ये आठ डांस है जिन्हें भारत संगीत नाटक अकेडमी के द्वारा क्लासिकल डांसेस का दर्जा दिया गया है। The National Institute of Kathak Dance, also known as Kathak Kendra, ये भारत में क्लासिकल डांस का सर्वोच्च संगठन है and it is a unit of Sangeet Natak Akademi. Bharat के कुछ मशहूर कथक डांसर्स हैं, अगर हम उनके बारे में बात करें तो भारत के जो मशहूर कथक डांसर्स हैं उनमें आते हैं पंडित बिरजू महाराज, शंभू महाराज, दमयंती जोशी और सुंदर प्रसाद। तो यहाँ पर हमने सितारा देवी और कथक डांस के बारे में और कुछ क्लासिकल डांस के बारे में चर्चा करी। अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हिस्ट्री ऑफ 8 अक्टूबर में नेक्स्ट पॉइंट है 1927 से related. Indian politician and seventh deputy prime minister of India L K Advani was born. L K Advani का पूरा नाम है लाल कृष्ण आडवाणी। भारतीय राजनीतिज्ञ और भारत के सातवें उप प्रधानमंत्री लालकृष्ण आडवाणी का जन्म हुआ था आज के दिन 1927 में। लालकृष्ण आडवाणी जो हैं वो भारत के एक जाने माने भारतीय पॉलिटिशियन हैं जिनका जन्म कराची में हुआ था और विभाजन के पश्चात इनका जो परिवार है वो भारत आ गया था और बॉम्बे में सेटल हो गया था। इन्होंने अपने पॉलिटिकल करियर की शुरुआत आरएसएस दल के प्रचारक के रूप में करी थी और कुछ समय के पश्चात आडवाणी भारतीय जनसंघ के सदस्य बन गए थे, जिसको कि जनसंघ के रूप में भी जाना जाता है।
और ये जो जनसंघ है इसे 1951 में श्यामा प्रसाद मुखर्जी के द्वारा स्थापित किया गया था। लालकृष्ण आडवाणी ने पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के राजकाल में डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर की भूमिका निभाई थी। तो जिस समय ये डेप्यूटी प्राइम मिनिस्टर बने थे उस समय प्राइम मिनिस्टर थे अटल बिहारी वाजपेयी। वह सह संस्थापकों में से एक हैं और भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं। आडवाणी ने भाजपा के नेतृत्व वाली नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस सरकार में गृह मामलों के मंत्री के रूप में कार्य किया है और वह 10वीं लोकसभा और 14वीं लोकसभा में विपक्ष के नेता भी रहे थे। वर्ष 1970 में छह साल के कार्यकाल के लिए दिल्ली से ये राज्यसभा के सदस्य भी बने थे। ये पॉलिटिक्स के क्षेत्र में रथ यात्रा के लिए काफी प्रसिद्ध हैं, जिनकी शुरुआत इन्होंने अपनी पार्टी को प्रमोट करने और अपने विजन को प्रचार करने के लिए करी थी। 1987 से इनके द्वारा रथ यात्रा की शुरुआत की गई थी। वर्ष 2015 में इनको भारत सरकार के द्वारा पद्म भूषण से सम्मानित किया गया था। इनके द्वारा लिखी गई अगर हम कुछ प्रसिद्ध पुस्तकों के नाम के बारे में बात करें तो इनके द्वारा नजरबंद लोकतंत्र नाम की एक बुक लिखी गई है। इसके साथ ही इन्होंने दृष्टिकोण नाम की एक पुस्तक लिखी है। इसके अलावा राष्ट्र सर्वोपरि अ प्रिजनर्स स्क्रैप बुक इनके द्वारा लिखी गई है। इसके अलावा इनके द्वारा इनकी जो ऑटोबायोग्राफी लिखी गई है उसका नाम है माय कंट्री माय लाइफ. तो my country my life Atal Bihari Vajpayee की ऑटोबायोग्राफी है। इनकी पुत्री है, उनका नाम है प्रतिभा आडवाणी। प्रतिभा आडवाणी जो है वो एक जानी मानी इंडियन टॉक शो होस्ट है, एंकर है और टेलीविजन प्रोड्यूसर है। इसके बाद में हम नेक्स्ट पॉइंट की तरफ चलते हैं। हिस्ट्री ऑफ 8 अक्टूबर में नेक्स्ट पॉइंट है 1977 से related. Indian film director Bommireddy Narasimha Reddy was died. 1977 में आज के दिन भारतीय फिल्म निर्देशक बोम्मी रेड्डी नरसिम्हा रेड्डी का निधन हुआ था। इन्हें बी एन रेड्डी के नाम से भी जाना जाता है। ये एक भारतीय फिल्म निर्देशक थे और तेलुगु सिनेमा में अपने योगदान के लिए बहुत प्रसिद्ध थे। इनका जो जन्म है वो हुआ था कडप्पा में। कडप्पा एक डिस्ट्रिक्ट है, वहां पे इनका जन्म हुआ था। ये डिस्ट्रिक्ट है आंध्र प्रदेश में। ये आंध्र प्रदेश के रायलसीमा रीजन में स्थित एक डिस्ट्रिक्ट है। इन मशहूर हस्ती को बी एन रेड्डी के नाम से जाना जाता है और इनके कुछ अनोखे और आउटस्टैंडिंग अगर अचीवमेंट्स के बारे में बात करें तो ये दक्षिण भारत से वो पहले व्यक्ति थे जिन्हें दादा साहेब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार पाने वाले दक्षिण भारत से ये पहले व्यक्ति थे। ये पुरस्कार इन्हें 1974 में मिला था। इसके साथ ही ये डॉक्टर ऑफ लेटर्स सम्मान पाने वाले भी पहले भारतीय फिल्म व्यक्तित्व थे। इन्होंने और भी कई प्रतिष्ठित पुरस्कार जीते हैं, जिसमें President silver medal for best feature film in Telugu, Padma Bhushan पुरस्कार, साथ में और भी कई फिल्म फेयर अवार्ड इन्हें मिले हैं। इनके द्वारा निर्देशित करी गई कुछ यादगार फिल्मों के बारे में बात करें तो वंदे मातरम, सुमांगली, देवाथा, स्वर्ग सीमा, ये इनके द्वारा निर्देशित कुछ फिल्में हैं। तो इसके साथ में अगर हम इनके संबंध में थोड़ी सी चर्चा करें तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के बारे में, तो जो तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री है इसे टॉलीवुड के नाम से जाना जाता है। जो टॉलीवुड है वो कहाँ स्थित है? तो टॉलीवुड नाम से जिस जगह को बुलाया जाता है, जो इंडस्ट्री है, वो है फिल्म नगर। फिल्म नगर एक क्षेत्र है जो कि हैदराबाद के नेबरहुड में स्थित है और वहां पर ये टॉलीवुड स्थित है। एक फेमस फिल्म मेकर है रघुपति वेंकैया, इन्हें तेलुगु फिल्म इंडस्ट्री के फादर के रूप में जाना जाता है। The famous film maker Raghupathi Venkaiah is considered to be father of Telugu cinema. 1933 में ईस्ट इंडिया फिल्म कंपनी जो है उन्होंने तेलुगु भाषा में ही अपनी पहली भारतीय फिल्म बनाई थी और उस फिल्म का नाम था सावित्री। अगर हम बात करें ईस्ट इंडिया फिल्म कंपनी के बारे में तो ये एक भारतीय फिल्म प्रोडक्शन कंपनी थी जो कि कलकत्ता में स्थित थी और इसकी स्थापना वर्ष 1932 में की गई थी आर एल खेमका के द्वारा। इसके साथ ही तेलुगु फिल्म सिनेमा से जुड़ा हुआ एक अवार्ड है नंदी अवार्ड्स। ये जो नंदी अवार्ड्स है, it is the most prominent government funded award ceremony for excellence in the production of Telugu film, theatre and television. इन पुरस्कारों को हर साल हैदराबाद में दिया जाता है, हैदराबाद में सम्मानित किया जाता है इस पुरस्कार से, नंदी अवार्ड से। आंध्र प्रदेश राज्य के गठन के बाद में साराधी स्टूडियो है जो कि हैदराबाद में स्थित है, वो पहला स्टूडियो बना। और इसके अलावा विश्व का जो सबसे बड़ा इंटीग्रेटेड स्टूडियो कॉम्प्लेक्स है वो है रामोजी स्टूडियो, ये स्थित है हैदराबाद में। रामोजी स्टूडियो की स्थापना तेलुगु फिल्म प्रोड्यूसर रामोजी राव ने करी थी इन दी ईयर 1996। इसके बाद में अब हम चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट की तरफ। हिस्ट्री ऑफ 8 अक्टूबर में नेक्स्ट पॉइंट है 2008 का first Indian lunar probe Chandrayaan 1 was inserted into the moon's orbit. पहले भारतीय चंद्र जांच चंद्रयान 1 को चंद्रमा की कक्षा में डाला गया था 8 नवंबर 2008 में। चंद्रयान 1 जो है वो भारत की पहली चंद्र जांच थी। Chandrayaan 1 was India's first lunar probe. यह इसरो अर्थात इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा अक्टूबर 2008 में शुरू किया गया था और अगस्त 2009 तक इस मिशन को संचालित किया गया था। इस मिशन में एक चंद्र ऑर्बिटर और एक इम्पैक्टर शामिल थे। चंद्रयान वन मिशन जो है, इसे 22 अक्टूबर 2008 को पीएसएलवी सी इलेवन जो रॉकेट है, उससे सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र जो कि श्रीहरिकोटा में स्थित है, वहाँ से लॉन्च किया गया था। The vehicle was finally inserted into lunar orbit on 8 November 2008। यह अंतरिक्ष यान रासायनिक, खनिज और फोटो भूगर्भिक मानचित्रण के लिए चंद्रमा की सतह से 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर पृथ्वी की परिक्रमा कर रहा था। The purpose of the mission was the chemical, mineralogical and photo geologic mapping of the moon. Chandrayaan one जो था, इसने Bharat, America, Germany, Britain, Sweden और बुल्गारिया में बने 11 वैज्ञानिक उपकरणों को कैरी किया था और इनमें से 5 यंत्र जो थे वो भारत में बनाए गए थे। 2003 में प्रधानमंत्री के स्वतंत्रता दिवस के भाषण पर अटल बिहारी वाजपेयी ने परियोजना की घोषणा की थी और उसके बाद में इसरो के द्वारा गठित national lunar mission task force ने पूछताछ की और ये निष्कर्ष निकाला कि इसरो में एक भारतीय मिशन को चंद्रमा तक ले जाने की क्षमता थी। 2003 के अंत में मिशन के लिए सरकारी नोट दिया गया था। The mission sent back to earth 70,000 images of lunar surface. ये जो मिशन था इसमें एक मून इम्पैक्ट प्रोब भी शामिल था। मिशन ने एक मून इम्पैक्ट प्रोब भी कैरी किया था और इस प्रोब का उद्देश्य था चंद्रमा की सतह पर क्रैश लैंड करना और ऐसी जानकारी भेजना जो भविष्य के मिशन में सतह पर उतरने के लिए एक रोवर तैयार करने में मदद करेगा। तो जिस पॉइंट पर ये मून इम्पैक्ट प्रोब जाकर क्रैश हुआ था उस पॉइंट का नाम रखा गया था जवाहर पॉइंट। इसके अलावा चंद्रयान वन जो मिशन था इसने टाइटेनियम का पता लगाया था, कैल्शियम की उपस्थिति की पुष्टि की थी और चंद्रमा पर लोहा, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम के सबसे सटीक माप का भी अधिग्रहण किया था। अगर इसके साथ में हम इस मिशन से रिलेटेड कुछ चीफ साइंटिस्ट के बारे में बात करें तो some of the chief scientist involve in the project were G Madhavan Nair. G Madhavan Nair जो थे वो उस समय इसरो के चेयरमैन थे। इसके अलावा टी के एलेक्स ये डायरेक्टर थे इसरो के सैटेलाइट सेंटर के। इसके अलावा माइलस्वामी अन्नादुरई वो प्रोजेक्ट डायरेक्टर थे चंद्रयान वन के। K Radhakrishnan he was then director of Vikram Sarabhai space centre. Chandrayaan one mission के द्वारा पाए गए कुछ अवार्ड्स के बारे में हम चर्चा करें तो चंद्रयान वन मिशन को A I A A space 2009 award मिला है। ये अवार्ड मिला है इन्हें from the American Institute of Aeronautics and Astronautics.
A I A A, American Institute of Aeronautics and Astronautics. International Cooperation Award 2008 मिला है इन्हें International Lunar Exploration Working Group for accommodating the most number of international lunar payload ever from 20 countries. इसके साथ ही 2009 में इन्हें स्पेस पायोनियर अवार्ड मिला है from the US based National Space Society. तो यहाँ पर हमारा इंपॉर्टेंट पॉइंट का डिस्कशन खत्म होता है। Now let's move on to practice questions. Practice questions में हमारा पहला क्वेश्चन है, where is the headquarter of Sangeet Natak Akademi situated? Sangeet Natak Akademi का मुख्यालय कहाँ स्थित है? हैदराबाद, चेन्नई, नई दिल्ली या लखनऊ? नेक्स्ट क्वेश्चन है, Pandit Birju Maharaj is associated with which Indian classical dance form? Pandit Birju Maharaj किस भारतीय शास्त्रीय नृत्य शैली से जुड़े हैं? भरतनाट्यम, कथक, कुचिपुड़ी या कथकली? नेक्स्ट है, who is the author of the book Nazarband Loktantra? Nazarband Loktantra पुस्तक के लेखक कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी, एल के आडवाणी, यशवंत सिंह या मुरली मनोहर जोशी? नेक्स्ट क्वेश्चन है, who is considered as the father of Telugu cinema? Telugu cinema का जनक किसे माना जाता है? रजनीकांत, रघुपति वेंकैया, सीवी नायडू या R L Khemka? Next question है, where is Ramoji Film City situated? Ramoji Film City कहाँ स्थित है? हैदराबाद, पुणे, मुंबई या कोलकाता? नेक्स्ट क्वेश्चन है, in which year was the Chandrayaan one lunar probe launch? Chandrayaan one चंद्र जांच किस वर्ष में लॉन्च किया गया था? तो यहाँ पर हमारे प्रैक्टिस क्वेश्चंस खत्म होते हैं। इनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में देना है। Thank you so much for today's discussion. I hope you like the session. Please like, share and subscribe to our channel. Thank you so much. Stay happy, stay safe.